Rajasthan के 25 में स्थित भारत Pak अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर इन दिनों आगामी गणतंत्र दिवस के मद्देनज़र सीमा सुरक्षा बल ने अपनी सुरक्षा इंतजामों में बढ़ोतरी करते हुए दुश्मन के नापाक इरादों को नास्तानाबूद करने के लिए पश्चिमी सीमा पर अतिरिक्त जवानों को तैनात किया है और अपना विशेष ऑपरेशन अलर्ट सर्द हवा शुरू किया है, जो 29 जनवरी तक चलाया जाएगा। जैसा कि आप सभी को विदित है कि सीमा सुरक्षा बल द्वारा समय समय पर विशेष अभियान चलाया जाता है, जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा की चौकसी को और प्रभावी ढंग से पुख्ता किया जाता है। विशेष ऑपरेशन सर्द हवा के दौरान सीमा सुरक्षा बल द्वारा सीमा प्रबंधन एवं सीमा की चौकसी को बढ़ाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर अतिरिक्त बल की तैनाती की जाती है और इसके अलावा अधिकारी एवं जवान द्वारा विशेष अभियान चलाकर ड्यूटी की निर्वहन किया जाता है। यह अभ्यास सीमा पर तैनात जवानों के कौशल, आत्मविश्वास व अनुशासन को विकसित करता है, जिसमें जवान और अधिक निपुणता से अपने कर्तव्यों को पूरा करते हैं। वर्तमान मौसमी हालात की बात करें तो अभी पश्चिमी Rajasthan में तेज हवाओं के साथ कड़ाके की ठंड भी पड़ रही है। सीमा पर धुंध और कोहरा छाया हुआ है। दुश्मन द्वारा किसी भी प्रकार की घुसपैठ से निपटने के लिए सीमा सुरक्षा बल समय समय पर विशेष अभियान चलाकर अंतर्राष्ट्रीय सीमा की सुरक्षा को और मजबूत करता है। ऑप्स अलर्ट के दौरान सीमा पर नियम अनुसार बड़े हथियारों को भी तैनात किया जाता है। Rajasthan सीमांत मुख्यालय के महानिरीक्षक महोदय श्री अमित लोढ़ा IPS के निर्देश में वरिष्ठ अधिकारी को इस संदर्भ में दिशा निर्देश मिल चुके हैं, जिससे अनुपालन से सीमा सुरक्षा बल द्वारा अतिरिक्त इंतजाम द्वारा इस ऑप्स अलर्ट सर्द हवा को सफल बनाया जाएगा।